भाई बॉलीवुड का किंग ऐसे नहीं कहा जाता। शाहरुख खान को 2600 करोड़ वर्ल्ड वाइड 2023 में कमाई किया शाहरुख खान ने। वहीं पर अगर बात करूं वर्ल्ड वाइड कि नहीं बल्कि इंडिया की टोटल ग्रॉस की बात करूं, टोटल ग्रॉस जो यानी टोटल कमाई किया है इंडिया से शाहरुख खान ने वो है यानी 1400 करोड़। अगर हम टोटल यानी हीरो की बात करता हूँ तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर मूवी रही है वो 800 करोड़ से ज़्यादा कोई भी मूवी नहीं गई है आज तक, लेकिन ये सारे रिकॉर्ड तोड़ करके 1400 करोड़ शाहरुख खान की पहली मूवी है जो कि 2023 में 1400 करोड़ बनाए हैं, यानी तीन मूवियों से 1400 करोड़ कमाया 2023 में शाहरुख खान ने। लेकिन एक दुख की बात भी है, 2024 के लिए पूरी तरह से कैलेंडर खाली है शाहरुख खान के फैंस के लिए। 2024 में शायद हमें शाहरुख खान की कोई भी मूवी नहीं देखने को मिली। हालांकि मैं उन्नीस सौ चौरानवे के आसपास एक इंटरव्यू देखा करता था शाहरुख खान का, जहां पर शाहरुख खान ने कई सारे इंटरव्यू में ऐसा कहा है कि
I'm the best, I'm the best. I'm the
मैं ही बेस्ट हूँ, मैं ही बेस्ट हूँ, मैं सबसे बेस्ट हूँ। यानी कि ये चीज़ जो शाहरुख खान ने दोहराया, एक बार नहीं हजारों बार दोहराया। ऑडियंस इससे ज़्यादा थोड़ा यानी कि प्रभावित भी होती थी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी होती थी। लेकिन वही चीज़, ये चीज़ यार आज हमें देखने को मिलता, बेस्ट तो बेस्ट ही होता है दोस्तों। वहीं पर आज शाहरुख खान ने ये चीज़ साबित भी किया है कि भाई कछुए की चाल जरूर चले शाहरुख खान, लेकिन भाई बहुत ही अच्छे मूवियों को दिया है। जैसे कि आप ले जाए देखेंगे दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, बाजीगर और कल हो ना हो और चेन्नई एक्सप्रेस, यानी कई सारी ऐसी मूवियाँ हमारे सामने रखी हैं, एक चाहिए तो एक मूवी है। लेकिन 2023 में उनने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए आगे निकल जा चुके हैं। और वहीं पर अगर हम एज की बात करूं तो शाहरुख खान छप्पन साल के कंप्लीट हो चुके हैं। ये चीज़ अपने आप में भी कुछ एंगेजिंग जरूर है। शाहरुख खान के अच्छे परफॉर्मेंस को देखते हुए आ, शायद 2024 में लास्ट तक शायद हमें कोई ना कोई मूवी देखने को मिले तो मिले, नहीं तो इस पर काफ़ी ज़्यादा कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। हालांकि शाहरुख खान कुछ अपने बयानों में एक बार दो बार कहा भी था कि ऑल is well, यानी कि मैं कछुए की चाल तो चलता हूं, लेकिन कभी ना कभी हम कुछ अलग जरूर करेंगे। लेकिन इसमें शाहरुख खान पर कुछ टिप्पणी भी चल रही थी, जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि शाहरुख खान ने यानी कि कुछ अलग बोलते थे, बकरी की तरह में आते ये वो वगैरह वगैरह, ऐसे कुछ। देखो कहने वालों को तो कुछ भी कहता है कोई भी, लेकिन ऑल is well तो वेल। भाई ये डायलॉग आमिर खान का जरूर है, लेकिन इतनी समय शाहरुख खान पर ये डायलॉग शूट कर रहा है, इसलिए शायद मैं शाहरुख खान पर चिपकाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिलहाल आप लोग शाहरुख खान के बारे में क्या ओपिनियंस रखते हैं अपने पास, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।